दोस्तों आज हम dd free dish का कार्ड रिपेयर करेंगे। देखिए दोस्तों ये हमारे पास कॉम्बो आया है रिपेयर होने के लिए। अब इसमें क्या फॉल्ट है वो भी बताऊंगा। दोस्तों कस्टमर बोल रहा था कि जो इसमें लाइट है वो नहीं आ रहा है। तो दोस्तों यह पैनल हमारा जो होता है कॉम्बो बोर्ड, ये हमारा अडाप्टर से चलता है, यानी बारह वोल्ट हमारा डी सी से चलता है। तो यहाँ पर अल्पाइन कंपनी का है। तो इसको रिपेयर करेंगे, देखेंगे इसमें हमारा क्या फॉल्ट है। तो सबसे पहले देखिए मैं अपने शॉप पर ही वीडियो को शूट कर रहा हूँ। तो यहाँ पर ये इसका बॉक्स है दोस्तों, कवर, और यहाँ पर हमारा बारह वोल्ट का अडाप्टर है। देखिए यहाँ पर चार्जर है और मैं चार्जर को सबसे पहले इंसर्ट करूँगा अपने बोर्ड में। तो यहाँ पर देखिए मैं यहाँ से हटा करके इस चार्जर चार्जर को इंसर्ट करता हूँ और यहाँ बटन को ऑन करता हूँ। यहाँ पर देखिए हमारा वाइट लाइट जल गया। तो इस प्रकार से दोस्तों यहाँ पर हमारा वोल्टेज आ गया। अब इसको हम इस कॉम्बो बोर्ड में इंसर्ट करेंगे। यहाँ पर हमारा बारह वोल्ट का पोर्ट दिया रहता है, तो आपको यहाँ पर इंसर्ट कर देना है। तो आप दोस्तों इसको यहाँ पर इंसर्ट करके इसमें वोल्टेज चेक करेंगे हमारा बारह वोल्ट आ रहा है कि नहीं। तो यहाँ पर देखिए इसको हम यहाँ पर इंसर्ट करते हैं। दोस्तों एक ही यहाँ से दोस्तों करना पड़ रहा है क्योंकि दोस्तों अकेले ही वीडियो को शूट भी कर रहा हूँ और रिपेयर भी कर रहा हूँ, तो थोड़ा सा परेशानी हो रहा है। देखिए यहाँ पर हमारा कोई भी लाइट नहीं है। मल्टीमीटर लेते हैं, मल्टीमीटर से वोल्टेज चेक करेंगे कि हमारा बारह वोल्ट आ रहा है कि नहीं। मल्टीमीटर को डी सी बीस पर सेट किया और इसका जो दोस्तों पॉइंट है इसको चेक करेंगे कि इसमें हमारा प्रॉपर वोल्टेज आ रहा है कि नहीं। दोस्तों एक हम ग्राउंड कर लेते हैं यहाँ पर, जो हमारा ब्लैक प्रोप है दोस्तों हमेशा ग्राउंड रहता है, और जो रेड है इसको हम प्लस पे लगाएंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने एक को प्रोब को यहाँ पर ग्राउंड कर दे रहा हूँ। यहाँ देखिए हमारा ग्राउंड हो गया। दोस्तों पहले मैं इसको सेट कर लेता हूँ। देखिए यहाँ पर थोड़ा दिक्कत हो रहा है, तो यहाँ पर मैं इसको लगा लेता हूँ सही से और इसके बाद यहाँ पर चेक करता हूँ। देखिए तो यहाँ पर हमारा माइनस बारह पॉइंट चार छः रहा है, तो यहाँ पर माइनस का सिंबल बन रहा है, जबकि दोस्तों हमारा सही प्रूफ हम लगा रहे हैं, मल्टीमीटर भी हमारा प्रूफ सही लग रहा है, फिर भी हमारा माइनस का सिंबल आ रहा है। तो कुछ तो दोस्तों लोचा है। तो इसमें देखते हैं क्या फॉल्ट है। तो यहाँ पर माइनस तो नहीं आना चाहिए। तो एक बार दोस्तों चार्जर को देख लेते हैं। कस्टमर जो है कि बोल रहा था कि इसमें लाइट नहीं आ रहा है। तो यहाँ पर सबसे पहले चार्जर जो यहाँ पर हमारा पिन आया है इसमें वोल्टेज चेक कर लेते हैं कि शायद दोस्तों हमारा चार्जर से ही प्रॉब्लम नहीं है ना। तो यहाँ पर देखिए मैं एक बार चेक कर लेता हूँ। तो यहाँ पर वोल्टेज इसका देखते हैं, देखिए माइनस आ रहा है, माइनस बारह वोल्ट। अब देखिए हमारा चार्जर से ही फॉल्ट हो सकता है। तो एक बार हम दोस्तों चार्जर को चेक करेंगे कहीं से कटा पिटा तो नहीं है। तो यहाँ पर हमारा माइनस का सिंबल बन रहा है, जबकि हमारा यहाँ पर प्लस बनना चाहिए।
तो यहाँ पर दोस्तों जैसे मैं प्रोब को उल्टा करके लगा लेता हूँ, देखिए मान लीजिए माइनस को हम अंदर साइड लगा लेते हैं और हम प्लस को बाहर, जबकि दोस्तों अंदर साइड हमारा प्लस रहता है, बाहर की ओर हमारा माइनस रहता है। तो यहाँ पर देखिए हमारा प्लस बारह आ गया, तो इसका मतलब यहाँ पर हमारा थोड़ा दिक्कत हो रहा है। तो देखते हैं चार्जर कहीं से कटा नहीं है। तो यहाँ पर दोस्तों एक जोड़ मिला, यहाँ पर देखिए कस्टमर शायद यहाँ पर जोड़ रखा है, तो यहीं पर दोस्तों हो सकता है वायर को उल्टा जोड़ दिया हो, क्योंकि दोस्तों चार्जर में हमारे ब्लैक ही वायर दोनों दिए हैं, तो उसको समझ में नहीं आया होगा, तो यहाँ पर लगा दिया होगा। तो यहाँ पर हम सबसे पहले दोस्तों टेप को हटा लेते हैं। इसके बाद हम इसमें देखते हैं कि शायद हमारा प्लस माइनस उल्टा तो नहीं हुआ है। तो यहाँ से देखिए हमने रिमूव कर दिया और यहाँ पर आप देख सकते हैं, देखिए दोस्तों यहाँ पर हमारा एक वाइट है, देखिए वाइट का पट्टी बना है और वाइट, तो देखिए इसको ब्लैक में जुड़ा है, यानी हमारा वायर ही दोस्तों उल्टा लगाया गया है। तो सबसे पहले हम वायर को सीधा कर लेते हैं, यानी हम सबसे पहले कैमरा को यहाँ पर रखते हैं और हम वायर को अच्छे से यहाँ पर सीधा करके ज्वाइन कर लेंगे। इसके बाद टेप लगा देंगे दोस्तों। तो यहाँ पर देखिए हमने वायर को इस प्रकार से जोड़ना है, यानी प्लस को प्लस माइनस पे माइनस। यहाँ पर दोस्तों हमारा पट्टी बना है, देखिए यहाँ पर थोड़ा सा आपको वाइट पट्टी दिख रहा होगा, तो वाइट वाला हमारा प्लस और ब्लैक वाला माइनस है। अब एक बार हम चार्जर को इंसर्ट करते हैं और चेक करते हैं कि हमारा वर्क कर रहा है कि नहीं। तो फिर से दोस्तों अपनी बोर्ड में हम चार्जर को इंसर्ट करते हैं। देखिए दोस्तों हो सकता है कॉमन सा भी फॉल्ट आ जाता है, तो जो कस्टमर को समझ में नहीं आता है। तो यहाँ पर देखिए हमने यहाँ पर कनेक्ट कर दिया और इसको हम बोर्ड के अंदर लगाते हैं। जो हमारा दोस्तों पी सी बी है कॉम्बो बोर्ड, इसके पोर्ट में हम लगाते हैं और यहाँ पर सबसे पहले मल्टीमीटर से वोल्टेज चेक कर लेंगे कि हमारा वोल्टेज सही हुआ कि नहीं। तो यहाँ पर देखिए हमको प्लस बारह वोल्ट मिलना चाहिए, तो देखिए जो कि करेक्ट है। देखिए यहाँ पर हमको प्लस बारह वोल्ट मिल रहा है। अब यहाँ पर तो सही है। अब इस हम पोर्ट को यहाँ पर लगा लेते हैं, जो हमारा दोस्तों बारह वोल्ट का पोर्ट यहाँ पर दिया गया है। तो यहाँ पर इसको इंसर्ट करते हैं और देखते हैं कि हमारा डिस्प्ले में लाइट आया कि नहीं। तो यहाँ पर देखिए हमने इंसर्ट कर दिया और यहाँ पर हमारा डिस्प्ले भी आ गया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। दोस्तों इस प्रकार से हमारा जो फॉल्ट था वो चार्जर से ही फॉल्ट था। तो एक बार दोस्तों इसको हम चला करके देख लेते हैं कि हमारा चल रहा है कि नहीं। तो देखिए यहाँ से हमारा जो कस्टमर था वो गलत जोड़ रखा था, तो देखिए कॉमन सा फॉल्ट था। तो यहाँ पर चलिए इसको हम सबसे पहले सेट करके इसको हम चलाते हैं और देखते हैं दोस्तों कि यह हमारा वर्क कर रहा है कि नहीं। दोस्तों आप सबसे पहले मल्टीमीटर चेक करिए कि इसमें हमारा क्या प्रॉब्लम है। तो चलिए दोस्तों अपनी शॉप पर चलते हैं, यानी दोस्तों हम शॉप पर ही अपने वीडियो बना रहे हैं। यहाँ पर हमारा शॉप देख सकते हैं, ये हमारा काउंटर है जो भी दोस्तों हम वर्क करते हैं।
तो देख सकते हैं यहाँ पर जो भी हमारे टूल्स रखे हैं, S M D, laptop, computer. तो यहाँ पर देखिए हमने dd free dish को कनेक्ट कर दिया यहाँ पर हमने टीवी में और यहाँ पर अडाप्टर।
ढोल धक्कड़, इस डर से मना कर देना आसान है, पर
तो यहाँ पर इसका ए वी और टीवी यहाँ पर देखिए हमारा लीड भी कनेक्ट है, एंटीना भी, और यहाँ पर वीडियो भी आप देख सकते हैं इस प्रकार से हमारा चल रहा है।
डेटॉल है तो आसान मत चुनो।
दोस्तों हमारा जो dd free dish है वो रिपेयर हो गया। तो देखिए दोस्तों इसमें जो फाल्ट था वो हमारा चार्जर का फाल्ट था। तो आप दोस्तों फाल्ट फाइंडिंग कर सकते हैं। तो I hope कि आपकी वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें।